बहुत सारे लोग हैं, ये जो पूरी दिल्ली की टीम है, हमारे पीसीआर, एमसीआर, आउटपुट में भी अनुज भाई, ये सारे दिल्ली के लोग हैं, इसमें से कोई बड़े बड़े नेशनल चैनल से आया है। तो ये लोग आपको जान तो रहे हैं कि आप कोई बड़ी शख्सियत हैं, लेकिन ये नहीं जान रहे हैं कि आप उत्तर भारत के मनोज तिवारी हैं, ये नहीं जान रहे हैं कि आप रवि किशन हैं, ये नहीं जान रहे हैं कि बॉलीवुड में भी आप काम कर चुके हैं, और ये नहीं जान रहे हैं कि छत्तीसगढ़ में anuj sharma को क्यों सुपरस्टार कहा जाता है। तो मैं सुपरस्टार anuj sharma से थोड़ा सा स्टार वाली भूमिका चाहता हूं। मैं समझ रहा हूं आप थके और आप जाएं, जानते हैं आप गाएंगे नहीं तो शुरू मैं कर दूंगा, क्योंकि मैंने शुरुआत कर दी थी जिसकी वजह से आपको पिच पे आना पड़ा। इसलिए वर्तमान राजनीतिक परिदृश्य को देखते हुए आपको मौजूदा राजनीति में कुछ गाने के अंदाज में अगर विपक्ष पर ही तंज कसना हो तो कैसे कसेंगे?
मैंने आ, जब चुनाव लड़ा था तो मेरी कुछ पंक्तियां बहुत आ, वायरल हुई थी, तो आपने उसको कहा तो मैं वो सुना देता हूँ।
वायरल हुई थी, सुनना चाहेंगे।
उस समय जब चुनाव मैं लड़ रहा था तो मैंने कहा था कि बड़े शहर मा मन खेरे तोर काम कहाँ है, औ अजट गजट ल खोज त तोर नाव कहाँ है, छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया तोर दाम कहाँ है। और तब के लिए कहा था मैंने, रावण करत है राज रे तोर राम कहाँ है, घाटे घाटा के सौदा ला व्यापार का कहिबे, मझधार मा डुबोए डोंगा पतवार का कहिबे, सरे आम लूटत है वोला रखवार का कहिबे, औले दे के चलत है ओला सरकार का कहिबे। ये उस समय मैंने लोगों के बीच अपनी बात इस तरह से रखी थी और लोगों को ये बात सही लगी थी।
अच्छा ये बताइए, राजनीति में आने का फैसला तुरंत का नहीं होता है, त्वरित नहीं होता है। आदमी पहले दिमाग लगाता है, कौन सी पार्टी, कौन सा दल, कौन सा नेता, कौन सी विचारधारा। तो कांग्रेस की जिस तरह से सरकार चल रही थी और कांग्रेस ने जो एक माहौल बनाया था कि इस बार फिर कांग्रेस की सरकार आएगी, इस बीच में बीजेपी में ही जाना है, ये फैसला कितना मुश्किल था? और क्या कांग्रेस से आपको ऑफर नहीं था? क्योंकि जैसा कि मैंने कहा कि आप तो सुपरस्टार हैं छत्तीसगढ़ के।
देखिए, अब राज को राज रहने दो वाली बात है,
विस्तार करने दो, राज को राज नहीं रहने दो सुपरस्टार साहब, विस्तार करिए।
ऐसा नहीं था कि कि मुझे जो आपकी आइडियोलॉजी होती है, आप आ, को लगता है कि आप किस विचारधारा के हैं। यह अवसर मुझे मिला था, ऑफर मिला था, मैं पा, पार्टीज का नाम नहीं लूंगा, एक दल से नहीं, मुझे कई दलों से ऑफर मिला था, लेकिन सवाल था और मुझे इससे पहले मिल चुका था ऑफर, 2018 में ही मिल गया था, लेकिन मुझे हमेशा ये लगा कि जो पार्टी राष्ट्र प्रथम कहती है, जिस पार्टी में राष्ट्र संत होते हैं, जो अपने परिवार को छोड़ के भारत माता की सेवा के लिए अपने जीवन को समर्पित कर देते हैं, ऐसी अगर एकमात्र पार्टी दुनिया में है तो वो सिर्फ भारतीय जनता पार्टी है। और मुझे ऐसा लगता था मुझे उस पार्टी के साथ रहना चाहिए जो हमेशा राष्ट्र प्रथम कहती है। तो मुझे ये बात प्रभावित करती थी और बचपन से कहीं ना कहीं ऐसे वातावरण में मैं रहा था, ऐसे लोगों का मुझे आशीर्वाद मिला। गोविंद सारंग जी थे, इस तरह के लोगों का सानिध्य मुझे मिला बचपन से। तो ऑब्वियस सी बात थी कि भारतीय जनता पार्टी के साथ ही मुझे वो कंफर्ट जोन दिखता था कि मैं उस विचारधारा का व्यक्ति हूँ।